Hello friends, welcome to the channel Digital Taldar. Friends, आज हम आपके लिए एक नई design बनाने वाले हैं और उम्मीद करता हूं कि आपको हमारी पिछली design पसंद आई होगी, जिसमें हमने आपको Christmas से रिलेटेड आपको एक design बना के बताई थी और Christmas सेल के ऊपर वो design थी। तो आज की design भी हम Christmas से रिलेटेड ही बनाएंगे और क्योंकि अब Christmas आने ही वाला है तो हम आपको कुछ डिजाइन्स बना के बताएंगे जो आप चाहें तो अपने क्लाइंट्स के लिए भी यूज में ले सकते हैं। ओके, तो फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं रिक्वेस्ट करूंगा आपसे कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे इंस्टा पेज और facebook पेज को आप फॉलो कर लीजिए। तो फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हमको बैकग्राउंड कलर देना है। बैकग्राउंड कलर के लिए हम यहां से आप देख सकते हैं इस सर्कुलर शेप पे आएंगे और इस पे क्लिक करके सॉलिड कलर पे क्लिक करेंगे और सॉलिड कलर पे आप इस तरह से बैकग्राउंड सेलेक्ट कर लीजिए। तो ये देख लीजिए कि हमने जो बैकग्राउंड लिया है वो बिल्कुल डार्क ग्रीनिश टाइप का कलर है और हम इसको ओके कर देंगे। अब हम अपनी इमेज को यहाँ पर प्लेस करेंगे। तो जल्दी से अब हम हमारी इमेज को ओपन कर लेते हैं यहाँ पर। तो ये एक इमेज हमने डाउनलोड करके रखी है, तो इसको हम जल्दी से यहाँ पर प्लेस कर लेते हैं। ये देखिए, इसको बिल्कुल हम सेंटर में प्लेस करेंगे इस तरह से। और अब देखिए, अब हम क्या करेंगे, अब हम यहाँ पर ब्रश टूल के हेल्प से, अच्छा देखिए ब्रश टूल लेंगे आप और एक नई लेयर क्रिएट करेंगे। तो देखिए हमने एक नई लेयर क्रिएट कर की है यहाँ पर। और आपको इस चीज का ध्यान रखना है कि कभी भी आप ब्रश टूल को जब भी आप यूज में ले रहे हैं तो आपको नई लेयर क्रिएट करनी पड़ेगी। और इसका साइज जो है हम बड़ा कर देते हैं।
ओके, तो ये साइज हम इसका ले लेते हैं और इसका कलर जो है हम लाइट कलर ले रहे हैं और इसको यहाँ पे हम इस तरह से क्लिक कर देंगे। तो ये देखिए इसके बैकग्राउंड में हमने ये कलर क्लिक किया है, तो आप बैकग्राउंड देख सकते हैं, काफी अच्छा लग रहा है। अब देखिए, अब हम क्या करेंगे, फिर से ब्रश टूल लेंगे। आप एक नई लेयर क्रिएट कीजिए और फिर से ब्रश टूल लीजिए और ब्रश टूल में अब जो हम यहाँ पे ब्रश लेंगे, हम ब्रश हमारा चेंज करेंगे। ब्रश हम यहाँ पर स्नो का ब्रश लेंगे जिससे स्नो इफेक्ट हम दे सके इधर। देखिए, तो स्नो इफेक्ट देने के लिए हम यहाँ पर एक नया ब्रश लेंगे और ब्रश का कलर जो है हम चेंज कर लेते हैं, व्हाइट कलर हम यहाँ पर कर लेते हैं और क्लिक करेंगे यहाँ पर इस तरह से। तो देखिए स्नो का एक हमने यहाँ पर इफेक्ट दे दिया है अब। और <coughs> देखिए नेक्स्ट हम क्या करेंगे, ये जो हमने हमारी इमेज ली है इस इमेज को हम कॉपी करेंगे। तो कंट्रोल जे करके आप इसे कॉपी कर सकते हैं और इस इमेज को हमको हमारी जो प्राइमरी इमेज है इसके आपको नीचे रखना है। और अब हम इसमें कलर ओवरले लगाएंगे। देखिए कलर ओवरले हम जो हमने लिया है इस तरह का ही कलर हम यहाँ से ले रहे हैं और इसको ओके कर लीजिए। कलर ओवरले करने के बाद कंट्रोल टी करके हम इस इमेज की साइज को बढ़ाएंगे इतना, इस तरह से। और अब हम इसमें ब्लर इफेक्ट देंगे, तो फिल्टर में जाइए और ब्लर इफेक्ट आप यहां से गॉसियन ब्लर कर दीजिए इसको इस तरह से। तो देखिए बैकग्राउंड इस तरह से आपका थोड़ा सा दिख रहा होगा, जो अच्छा दिख रहा है अब। ओके, चलिए, तो अब आपको कुछ कुछ ये इमेज जो है आकार देती हुई नजर आ रही होगी। अब हमें क्या करना है, अब हमें यहाँ पे टेक्स्ट लिखना है। तो हम टेक्स्ट यहाँ पर लिखेंगे मैरी Christmas. तो टेक्स्ट टूल ले लीजिए और यहाँ पर लिख दीजिए कैपिटल में मैरी चलिए अब हमें इसका फॉन्ट चेंज करना है। फॉन्ट हम यहाँ पर जो ले रहे हैं वो हम ले रहे हैं रोबोटो। आप भी इस तरह का कोई सिंपल सा फॉन्ट ले सकते हैं, जरूरी नहीं है कि आप रोबोटो ही लें, पर इस तरह का दिखने वाला फॉन्ट आप ले सकते हैं। इसकी साइज हम छोटी कर देंगे इस तरह से। ये देखिए, इसकी साइज छोटी करके इसको सेंटर में लिखना है आपको, बिल्कुल सेंटर में ये आना चाहिए इस तरह से। ओके, और इसको हम यहां से बोल्ड कर देते हैं, तो ये इस तरह से आपका मैरी दिखना चाहिए। ओके, अब हम लिखेंगे Christmas. कंट्रोल टी करके इसको हम बड़ा करेंगे और अब इस Christmas का जो फॉन्ट है हम चेंज करने वाले हैं। तो Christmas का फॉन्ट हम यहाँ से Christmas इन ब्राइटन, ये हम फॉन्ट यहाँ पे ले रहे हैं। फिर कंट्रोल टी कीजिए और इसको थोड़ा बड़ा कर लीजिए इस तरह से। अब आप इसको, आपको जो अलाइनमेंट वगैरह आपको सब चेक करना है, आपका अलाइनमेंट वगैरह बिल्कुल सही होना चाहिए। तो ये हमारा मैरी Christmas हमने लिख दिया है इधर। अब नेक्स्ट चीज जो हम करने वाले हैं बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है, तो आप सब बहुत ध्यान से देखिएगा। ओके, तो अब हम यहाँ पर एक इमेज और लेके आएंगे। कहाँ गई इमेज? ओके, तो एक काम हम कर लेते हैं पहले, तो फ्रेंड्स देखिए, मेरे कंप्यूटर में थोड़ा सा प्रॉब्लम आ रहा है, इस वजह से आपको थोड़ी सी नॉइज भी आ रही होगी, तो मैं चाहूंगा कि आप मुझे माफ करें। ये जो हमने वॉलपेपर डाउनलोड किया है इसको हम यहाँ पर प्लेस करेंगे, कंट्रोल टी करके इसकी साइज को हम रिसाइज करेंगे और मैरी Christmas पे हम इसको क्लिप मास्क करने वाले हैं। तो उससे पहले हमको मैरी Christmas जो हमने लिखा है इन दोनों को कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट करना है और फिर इस इमेज को हमें इसके ऊपर प्लेस करके और इस तरह से क्रिएट क्लिपिंग मास्क हमको कर देना है। तो ये हमारा जो मैरी Christmas जो हमने लिखा है इसमें आपको एक अच्छा सा इफेक्ट, ग्रेडियंट इफेक्ट आपको दिखेगा। तो अगर आपको ग्रेडियंट की नॉलेज नहीं है, कलर की आपको नॉलेज नहीं है, तो आप इस तरह से भी ग्रेडियंट इफेक्ट दे सकते हैं जो काफी कूल आपको लगेगा। और अब नेक्स्ट हम क्या करेंगे, इधर नेक्स्ट हम फिर से यहाँ पर एक इमेज लेके आते हैं, मे बी डाउनलोड के अंदर वो इमेज हो सकती है, तो वहां से हम ले लेंगे इस इमेज को इस तरह से। तो देखिए ये इमेज मैंने एक डाउनलोड कर रखी है, तो इस इमेज को हम यहाँ पर प्लेस करेंगे, फिर कंट्रोल टी करके कंट्रोल टी कीजिए और इस इमेज को रिसाइज कीजिए।
ओके, तो इस तरह से आपको अपनी इमेज को रिसाइज करना है। कंट्रोल टी करके भी आप इसको इस तरह से रिसाइज कर सकते हैं। और इसको हमको यहाँ पर प्लेस कर देना है इस तरह से, और यहाँ पर हम इस तरह से इसको लगा देंगे और इसको हमको इस तरह से बैक में लेना है। देखिए अब हम इसकी जो इस तरह से हम इफेक्ट देंगे। देखिए तो इस तरह से आपको इसमें इफेक्ट डालना है। जो आपको अच्छा लगे आप लगा सकते हैं इसमें से। ओके, तो मुझे जो है ये कलर डॉज जो है ज़्यादा अच्छा लग रहा है, तो मैं कलर डॉज जो है इसमें सेट कर लेता हूँ। तो आप देखिए पीछे से ऐसा लग रहा है कि जो है लाइटनिंग इमेज जो है यहाँ पे जैसे ऊपर से कोई लाइट गिर रही हो, इस तरह की इसमें अफेक्ट यहाँ पर आप देख सकते हैं। इस तरह से यहाँ पे एक अफेक्ट आ रहा है जो काफ़ी कूल लग रहा है। तो मैं इस इमेज को इस तरह से यहाँ पे सेट कर लेता हूँ। अब देखिए अब आपको क्या करना है। अब मैं एक इमेज और यहाँ पे लेके आ रहा हूँ, तो देखता हूँ अगर वो मुझे मिल जाती है, नहीं तो उसको फिर से हमको थोड़ा एडिट करना पड़ेगा।
ओके, तो ये मैंने एक इमेज यहाँ पर एडिट करके रखी हुई थी जो मुझे मिल चुकी है। तो ये देखिए एक सेंटा की इमेज है जो मैंने डाउनलोड की थी। तो इस सेंटा को भी हम प्लेस कर देंगे यहाँ पर इस तरह से। ओके, तो अब आप देखिए काफी अच्छा लग रहा है और design जो है हमारा कंप्लीट हो चुका है। कंट्रोल टी करते हैं और इसकी साइज को हम थोड़ा सा यहाँ पर बढ़ा देते हैं इस तरह से। तो फ्रेंड्स हमारी design जो है वो कंप्लीट हो चुकी है। उम्मीद करता हूँ कि आपको design पसंद आई होगी और हमारी क्रिएटिविटी आपको पसंद आई होगी। तो अगर आपको पसंद आई है तो जरूर लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस तरह के और भी वीडियोस हम लोग बनाएंगे और अभी Christmas के लिए और भी कुछ वीडियोस हम लोग बनाने वाले हैं। तो जल्दी से लाइक कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए और फॉलो कीजिए हमें इंस्टा और facebook पेज पे। तो एब्सोल्युटली फ्री है, हम आपसे कुछ चार्ज नहीं ले रहे हैं। और अगर आप पसंद करते हैं, आपको पसंद आती है तो शेयर कीजिए हमारी वीडियोस को। Thank you for watching the video. उम्मीद करता हूँ कि फिर मिलेंगे नए design के साथ। Thank you.